जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN KENDRA। इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट ऑब्जेक्टिव का बुक, जिसमें हमारा चल रहा है इकोनॉमिक्स मीन्स भारतीय अर्थव्यवस्था, और एक्सरसाइज है हमारा आठवां कृषि, जिसमें अभी तक हमने दो वीडियो के माध्यम से एक सौ सैंतीस प्रश्न तक कंप्लीट कर लिया था। अभी एक सौ अड़तीस नंबर प्रश्न से देखते हैं, ध्यान से देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला प्रश्न है, कृषि उपज के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा कौन करता है? तो पहले वीडियो में पढ़ चुके थे न्यूनतम समर्थन कृषि मूल्य क्या होता है कि एक ऐसा मूल्य निर्धारित किया जाता है उतना पे किसान से सरकार ऑब्जेक्ट खरीदेगी, राइट। तो कौन घोषणा करता है? कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग का मीन्स हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नई दिल्ली में, नई दिल्ली, ऑप्शन नंबर बी। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, इसका स्थापना किस वर्ष किया गया था? उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ। जनजातीय लोगों को शोषण करने वाले निजी व्यापारियों से छुटकारा दिलाने और उसके लिए तैयार की गई वस्तुओं को उचित मूल्य दिलाने के उद्देश्य से टेरीफाइड की स्थापना किस वर्ष की गई? टेरीफाइड की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में किया गया। मेन था कि दलाल को इसमें कम करना, ठीक ना, डायरेक्ट फायदा जो हो किसान को मिल सके। एग मार्क क्या है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है। एग मार्क क्या है? खाद्य वस्तुओं की गुणवत्ता आश्वासन मुहर। एग मार्क, एग मार्क को इको मार्क से कंफ्यूज नहीं कर लेना। एग मार्क क्या होता है? खाद्य वस्तुओं की गुणवत्ता। इको मार्क क्या होता है? वो होता है गोल्डन की शुद्धता के लिए। आगे हमारा शंकर लाल गुरु समिति का संबंध किससे है? यह कृषि विपणन से, कृषि विपणन से शंकर लाल गुरु समिति का संबंध है। वर्तमान में कुल कृषि ऋणों का कितना प्रतिशत संस्थागत स्रोतों से उपलब्ध कराए जाते हैं? पैंसठ प्रतिशत। वर्तमान में कुल कृषि ऋण का कितना प्रतिशत संस्थागत स्रोतों से उपलब्ध कराए जाते हैं? पैंसठ प्रतिशत। खेतीबाड़ी या घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कितनी अवधि हेतु अल्पकालीन ऋण प्रदान किया जाता है? तो ये प्रश्न कुछ दिन पहले मैंने कम्युनिटी में भी डाला था। तो पंद्रह माह से कम, पंद्रह माह से कम, और मैक्सिमम जो होगा वो होगा पाँच वर्ष से अधिक। मतलब पंद्रह माह से कम ये मिनिमम है और मैक्सिमम क्या होगा? पाँच वर्ष से अधिक। ये अल्पकालीन ऋण था, इसको फिर से समझ लो। ये अल्पकालीन ऋण होगा तो पंद्रह माह से कम के लिए, और बृहदकालीन ऋण होगा वो होगा पाँच वर्ष के लिए। आगे हमारा प्रश्न, मध्यकालीन कृषि ऋण की अवधि क्या होती है? मध्यकालीन कृषि अवधि की होती है पंद्रह माह से लेकर पाँच वर्ष तक, और दीर्घकालीन क्या होगा? पाँच वर्ष से अधिक तक। इस तीनों को फिर से रिपीट कर लेते हैं।
ये जो लघु मीन्स अल्पकालीन होगा पंद्रह माह से कम, अल्पकालीन मतलब पंद्रह माह से कम, मध्यकालीन पंद्रह माह से पाँच वर्ष तक और दीर्घकालीन कृषि लोन जो होगा वो होगा पाँच वर्ष से अधिक के लिए। आंसर अब है हमारा, सॉरी क्वेश्चन है, वाणिज्यिक बैंकों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों तथा सहकारी बैंकों से प्राप्त ऋण की सुविधा बनाने के लिए या उद्देश्य बनाने के उद्देश्य से किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब प्रारंभ की गई थी? किसान क्रेडिट कार्ड योजना उन्नीस सौ अंठानवे से निन्यानवे के बीच प्रदान किया गया था, जिससे किसानों को सुसाध्य मीन्स आसानी से क्या हो सके, लोन मिल सके। राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया था? राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन जनवरी 2004 में किया गया था, जनवरी 2004 में किया गया था। राष्ट्रीय किसान आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय किसान आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में, नई दिल्ली। किसान कॉल सेंटर तथा कृषि चैनल का शुभारंभ कब किया गया था? जनवरी 2004, जनवरी 2004, जिस वर्ष राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया गया था उसी वर्ष किया गया था, 2004 में ही। किसान कॉल सेंटर की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? कृषि संबंधी सलाहकारी सेवा उपलब्ध कराना, कृषि से संबंधित सलाह देना। आंसर है डी। किसान कॉल सेंटर का कौन सा नंबर डायल करने से कृषि संबंधी जानकारी निःशुल्क प्राप्त होती है? तो वह one five five one, one five five one. Option number C यहाँ आपका सही है। नई राष्ट्रीय कृषि नीति जो 2000 में आया था, इसका वर्णन किस रूप में किया गया? इंद्रधनुष क्रांति, इंद्रधनुषी क्रांति। भारत की निम्नलिखित फसलों में से किस फसल के अंतर्गत सबसे शुद्ध सकल कृषि क्षेत्र की सिंचित क्षेत्र सर्वाधिक प्रतिशत है? मतलब सबसे अधिक भूमि पर इसमें से हम कौन सा फसल उगाते हैं? तो वह है चावल, चावल। Option number B. निम्नलिखित में से किस क्रांति ने तिलहनों के उत्पादन में, मतलब इसमें से कौन सा क्रांति तिलहन से संबंधित है? तो आंसर क्या होगा? पीली क्रांति। पीली क्रांति का संबंध किससे है? तिलहन से है। निम्नलिखित में से विश्व में सब्जियों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? सब्जियों का सर्वाधिक उत्पादन करता है चीन, चीन। Option number A. विश्व में हरित क्रांति का जनक कौन है? E Borlaug, Norman E Borlaug, Norman E Borlaug विश्व विश्व हरित क्रांति के जनक, जबकि एम एस स्वामीनाथन भारतीय हरित क्रांति के जनक। दोनों का नाम याद रखना, अलग-अलग एग्जाम में पूछे जाते हैं। भारत में व्यापक फसल बीमा योजना का शुभारंभ कब हुआ था? भारत में व्यापक फसल बीमा योजना का प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ पचासी। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष लागू किया गया था? राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार, उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार के बीच।
किस राज्य किस राज्य द्वारा छोटे किसानों के लिए खलिहान बीमा योजना प्रारंभ की गई? खलिहान बीमा योजना उत्तर प्रदेश के द्वारा प्रारंभ किया गया। राष्ट्रीय किसान बीमा योजना किसके द्वारा प्रायोजित होता है? राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना ये होता है general insurance corporation, general insurance corporation. Answer क्या बनेगा? Option number C. भूमिहीन कृषकों को, श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराने हेतु कौन सा कार्यक्रम प्रारंभ किया गया? R L E G P, R L E G P प्रारंभ किया गया, जिससे जिन किसानों को खेत नहीं है, मीन्स भूमि नहीं है, उन्हें भी रोजगार प्रदान किया जा सके। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रावधान अकादमी कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान बोल लो, ये कहाँ स्थित है? Hyderabad, Hyderabad. Option number B. Operation flood कार्यक्रम किस पर केंद्रित है? ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दुग्ध उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन को बढ़ाने से। आंसर क्या होगा? सी। निम्नलिखित में से कौन सी किस्म की गेहूं एच वाई भी नहीं है? इसमें से कौन सी किस्म गेहूं की एच वाई भी नहीं है? मीन्स हाई क्वालिटी का जो सीड होता है वो इसमें से, हाइब्रिड जो होता है वो इसमें से कौन सा नहीं है? तो रत्ना नहीं है, जबकि सोनालिका, कल्याण सोना और गिरजा गेहूं का जो कोई हाई क्वालिटी का सीड होता है वो है, जबकि रत्ना नहीं है। आंसर यहाँ पे बी होगा। खाद्य एवं कृषि संगठन F A O, food and agriculture organisation का मुख्यालय कहाँ स्थित है? काफ़ी आसान है और बहुत बार पूछा जा चुका है, रोम में, रोम, इटली की राजधानी रोम। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान स्थित है, राष्ट्रीय मतलब नेशनल है, कृषि विपणन संस्थान कहाँ स्थित है? Jaipur, Jaipur. Option number A. भारतीय कृषि में जुलाई से अक्टूबर तक की अवधि को कहते हैं, जुलाई से अक्टूबर तक की अवधि को हम कहते हैं खरीफ का मौसम, खरीफ का मौसम, खरीफ फसल उसे कहते हैं। किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ अंठानवे। कृषि से संबंधित महत्वपूर्ण विकास जो हुआ वो उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर दो हज़ार चार के मध्य हुआ था, ठीक ना। तो इसके बीच में जो ऑप्शन आए उस पर अधिक ध्यान देना, हालांकि ऐसा ही ऑप्शन भी रहेगा। तो किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ अंठानवे में। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी? ये हुआ था पतंग नगर में, पतंग नगर। Option number A. हरित क्रांति का संबंध मुख्यतः किस फसल से है? हरित क्रांति का संबंध गेहूं, चावल सबसे है, पर ऑप्शन में दोनों नहीं दिया गया है, तो सबसे अधिक विकास किसका हुआ? चावल का, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर बी सही होगा। भारत में नीचे दिए गए खाद्यान्नों में उनके उत्पादन मिलियन टन में, मतलब किसका सबसे अधिक उत्पादन भारत में होता है उसके अकॉर्डिंग आपको अरेंज करना है। सबसे अधिक चावल, फिर गेहूं, फिर मोटा अनाज, फिर दाल। चावल, गेहूं, मोटे अनाज और फिर दाल। Option number D.
यहाँ पे सूची वन और सूची टू दिया गया है, कौन सा उत्पादन किस क्रांति से कहा जाता है, तो वो आपको यहाँ पे अरेंज करना है। तो खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि, ये हुआ था हरित क्रांति, खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि हरित क्रांति। दुग्ध उत्पादन ये था श्वेत क्रांति, दुग्ध उत्पादन श्वेत क्रांति। मत्स्य पालन ये नीली क्रांति और उर्वरक भूरी क्रांति, उर्वरक भूरी क्रांति। समर्थित मूल्यों पर खाद्यान्नों की सार्वजनिक खरीद नीति सुरक्षित कौन करता है? मतलब इसमें से यहाँ पे कौन सा कथन सही है? तो कृषि मूल्य की स्थिरता करता है, बिल्कुल सही है। कृषकों को प्रेरणादायक मूल्य देता है, ये भी सही है। और सार्वजनिक वितरण के लिए खाद्यान्नों का भंडारण भी करता है। ये तीनों काम कौन करता है? ये कृषि समर्थित मूल्य के अंतर्गत आता है। आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारक कौन है? तो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, यह भी पढ़े थे। आंसर क्या बनेगा? सी। भारत में वह राज्य जो अनाज उत्पादन में अधिकतम अंशदान करता है, सबसे अधिक अनाज का उत्पादन कौन करता है? उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। आंसर होगा डी। किस प्रकार के उत्पादों के लिए सी ए सी पी न्यूनतम समर्थित कीमत की सिफारिश की जाती है? ये किया जाता है कृषि उत्पाद में, कृषि उत्पाद में। ऑप्शन नंबर बी। विश्व में दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में भारत का स्थान कौन सा है? प्रथम स्थान पे है। उपभोक्ता भी सबसे अधिक है, मतलब उपभोग कर लेते हैं, यूज कर लेते हैं उसका। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्पाद सामान्यतः निर्यात नहीं किया जाता है? तो दाल, दाल का निर्यात नहीं किया जाता। निम्नलिखित में से किस वर्ष में, निम्नलिखित में से किस वर्ष में कृषि क्षेत्र में वृद्धि का दर ऋणात्मक रहा है? कृषि क्षेत्र में वृद्धि निगेटिव में रहा तो 2014-15 में, 2014-15 में। फसलों उत्पादन में नत्रजन उपयोग क्षमता की वृद्धि की जा सकती है, किसके मदद से नत्रजन उपयोग क्षमता में वृद्धि की जा सकती है? तो उपयुक्त सभी के द्वारा, मतलब उर्वरकों की मात्रा का बार बार प्रयोग करके, नत्रजन अवरोध का प्रयोग करके और नत्रजन धीरे छोड़ने वाले उर्वरक का प्रयोग करके। यहाँ पे नत्रजन का मतलब है वो जो हम कीड़े को मारने के लिए जो मतलब एंटीसेप्टिक डालते हैं उसको कहा जाता है नत्रजन, ठीक ना। तो आंसर यहाँ पे क्या है? डी। उपरोक्त सभी कथन से हम फसल का जो वृद्धि है उसको बढ़ा सकते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रांत में सोयाबीन खेती के अंतर्गत क्षेत्र सर्वाधिक है? सबसे अधिक सोयाबीन का खेती कहाँ पे होता है? मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध किससे है? इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध मतलब हो गया हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, नीली क्रांति, सब इसमें इंक्लूड है। आंसर क्या बनेगा? इनमें से सभी।
मिश्रित कृषि में सम्मिलित है। मिश्रित कृषि में कौन सा सम्मिलित है? तो कई तरह के फसल उगाना तथा पशुपालन भी करना, ये सब ऐड कर दो, ये हो गया मिश्रित कृषि। जबकि मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या होता है? जिसमें प्राइवेट और पब्लिक दोनों कंपनियां काम करें, उसे हम कहते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। आगे प्रश्न है, द्वितीय हरित क्रांति का संबंध होगा। द्वितीय हरित क्रांति का संबंध किससे होगा? तो जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से। जो जैविक खाद होता है, जैसे ढेंचा हुआ, इस सब का प्रयोग करेंगे, वो होता है जैविक खेती, तो वो होगा द्वितीय हरित क्रांति। अभी प्राथमिक हरित क्रांति में हम लोग उर्वरक का प्रयोग करते हैं, जैसे यूरिया, पोटास, ये सब। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सेब की मात्रा विशेष रूप से हिमाचल हिमाल सॉरी हिमाचल प्रदेश व जम्मू कश्मीर राज्यों में उत्पादन में काफ़ी वृद्धि का उल्लेख करता है? वो मतलब सेब का विकास कौन से क्रांति के अंतर्गत हुआ? मेनली ये प्रश्न है। तो लाल क्रांति, लाल क्रांति में सेब का विकास हुआ हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में। भारत में तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तंबाकू का उत्पादन होता है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का लक्ष्य कौन सा है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली का लक्ष्य है गरीबों को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध करवाना, जमाखोरी एवं कालाबाजारी को रोकना, व्यापारियों द्वारा अधिक मूल्य लिए जाने को रोकना, ये तीनों काम करता है। आंसर क्या बनेगा? Option number D. Viticulture से आप क्या समझते हैं? मतलब बीटी कल्चर का संबंध किससे है? तो अंगूर की खेती से, अंगूर की खेती से बीटी कल्चर। निम्नलिखित में से कौन सी फसल जायद में मुख्यतः सिंचित क्षेत्र में उगाई जाती है? आप सिंपल समझो, जायद फसल में इसमें से कौन सा आता है? तो मूंग और उड़द, मूंग और उड़द। मध्य प्रदेश विशालतम उत्पादक है। मध्य प्रदेश में इसमें से सबसे अधिक विकास, सबसे अधिक क्या मतलब उपजता है? दलहन, दलहन। आंसर बनेगा सी। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? मतलब यहाँ पे एक गलत है और तीन आपके क्या है, सही है। तो कायर बोर्ड तिरुवनंतपुरम में ये गलत है, जबकि coffee board Bengaluru, spice board मतलब मसाले का ये कोच्चि में, और टी बोर्ड यह है कोलकाता में। आंसर यहाँ पे आपका ये था। भारत के किन राज्यों में गन्ना सबसे अधिक पैदा होता है? तो एक तो हो जाएगा उत्तर प्रदेश और दूसरा हो जाएगा महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र। निम्नलिखित में से किस फसल में उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? मतलब सॉरी, उत्तर प्रदेश जो है सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है, स्टेट की बात की जा रही है। तो आंसर क्या बनेगा आपका? चावल। चावल में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर नहीं है, जबकि आलू, गन्ना और गेहूं इस तीनों में वो पहले स्थान पर है। चावल में कौन है? पश्चिम बंगाल। दुग्ध के अग्रणी उत्पादों को सही क्रम में लगाना है कि सबसे पहले स्थान पे कौन है, फिर दूसरे स्थान पे कौन है, वो आपको अरेंज करना है। पहले पे भारत, फिर अमेरिका मतलब यूएसए, फिर चीन और रूस। भारत, अमेरिका, चीन, रूस। ऑप्शन होगा बी। मसालों का बागान किसे कहा जाता है? मसालों का बागान केरल को, केरल। स्वर्णिम क्रांति किससे संबंधित है? स्वर्णिम क्रांति संबंधित है उद्यान उद्योग से, उद्यान कृषि से। Option number B.
भारतीय कृषि का महत्व किसी महत्वपूर्ण स्तर पर यांत्रिकरण किस कारण से संभव नहीं है? क्योंकि छोटे जोत क्षेत्र से उसमें अधिक हम मशीन का प्रयोग नहीं कर सकते। ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा मिशन में शामिल नहीं है? राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा मिशन में तिलहन शामिल नहीं है, जबकि गेहूं, चावल, दलहन, गन्ना ये सब सब कुछ शामिल है। प्रत्येक वस्तु इंतजार कर सकती है लेकिन कृषि नहीं, उपयुक्त में से ये कथन किसके द्वारा दिया गया था? ये जवाहरलाल नेहरू का दिया गया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप ऐसी राइटिंग लिखते हो फार्मर के बारे में ऐसा कुछ, उसमें आप ये कोट लिख सकते हो, everything can wait but agriculture can't, ठीक ना। ऐसा ही स्टेटमेंट का दिया था जवाहरलाल नेहरू ने कि सब कुछ इंतजार कर सकता है पर खेती नहीं कर सकता, कृषि नहीं कर सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? इसमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो सब्जियों की खेती को हॉर्टिकल्चर कहते हैं, ये गलत है, जबकि फूलों की खेती को फ्लोरिकल्चर, फलों की खेती को एग्रीकल्चर, सॉरी फिर से इसको रिपीट कर लो, फूलों की खेती को फ्लोरिकल्चर, फसलों की खेती को एग्रोनॉमी और फलों की खेती को पोमोलॉजी। याद कर लो इसको, फलों की खेती को पोमोलॉजी, फसलों की खेती को एग्रोनॉमी, फूलों की खेती को फ्लोरिकल्चर। आगे है एगमार्क एक्ट भारत में कब लागू किया गया? एगमार्क एक्ट किया गया उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ सैंतीस। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ अवस्थित है? ये स्थित है हैदराबाद में, हैदराबाद, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय दलहन शोध संस्थान, भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर में, कानपुर, दलहन के लिए कानपुर। मौसम आधारित फसल बीमा योजना सर्वप्रथम लागू की गई थी। मौसम आधारित फसल बीमा योजना सर्वप्रथम कौन से स्टेट ने लागू किया था? हरियाणा ने, हरियाणा, ऑप्शन नंबर ए। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ अवस्थित है? ये होगा लखनऊ में, लखनऊ, ऑप्शन नंबर सी। शास्य वानिकी एवं राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है, ये स्थित है झांसी, उत्तर प्रदेश के झांसी में। निम्नलिखित में से किस बैंक में, किस बैंक ने किसानों तक आसानी से पहुंचने के लिए किसान क्लब, किसान क्लब खोलने का निर्णय लिया? भारतीय स्टेट बैंक ने, भारतीय स्टेट बैंक ने किसान क्लब खोला। राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना मुख्य रूप से किससे संबंधित है? राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना किससे संबंधित है? खाद्यान्न से, खाद्यान्न, ऑप्शन नंबर डी। राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया था? तो दसवीं पंचवर्षीय योजना में, दसवीं पंचवर्षीय योजना में। आई आर ट्वेंटी किस चीज की अधिक पैदावार वाली किस्म है? I R twenty मतलब किसका क्वालिफाइड सीड है? तो ये हो जाएगा आपका चावल का, चावल का एक प्रजाति हुआ। आंसर है बी। विगत एक दशक में भारत ने किस एक निम्नलिखित फसल के लिए प्रयुक्त कुल पृष्ठभूमि लगभग एक जैसी बनी रही, मतलब उसके भूमि में कोई चेंजेज नहीं आया, तो वह है आपका चावल। जितने पहले करते थे उतना पे अभी भी करते हैं चावल। निम्नलिखित में से कौन सा उपाय कृषि संरचना के मूल्यों के विकास के लिए प्रेरक बनने हेतु बनाया जाता है? तो उपयुक्त सभी, मतलब भूदृत सुधार, मध्यस्थों की समाप्ति और जोतों की हदबंदी, ये सब काम करके कृषि को विकास किया जा सकता है। आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। डैश के बाद की अवधि के दौरान उद्योग विशेषतः गेहूं के उत्पादन के लिए वृद्धि हुआ उन्नीस सौ छियासठ। ये वही टाइम है जब हरित क्रांति आया था, गेहूं के उत्पादन में काफ़ी वृद्धि हुआ। वर्ष भर बोई जाने वाली फसल को क्या मीन्स कौन सा फसल है जो वर्ष भर बोई जाती है? तो आंसर क्या बनेगा आपका? मक्का, मक्का, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? सब्जी शोध संस्थान है वाराणसी, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। दुग्ध उत्पादन बढ़ाने के लिए भारत सरकार द्वारा कौन सी क्रांति शुरू की गई? दुग्ध उत्पादन के लिए श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति, ऑप्शन नंबर बी। भारत में सहकारिता आंदोलन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया? सहकारिता आंदोलन का संबंध मेनली किससे होगा? तो कृषि साख से, कृषि साख, कृषि लोन जिसको कहते हैं, लोन मतलब साख हुआ। देश में छोटे किसानों को परिभाषित किया गया है वे किसान जिसके पास जोत क्षेत्र क्या होगा, एक से लेकर दो हेक्टेयर जमीन होगा, उसको हम कहते हैं छोटा किसान। भारत में कॉफ़ी की खेती के लिए सबसे उपयुक्त क्षेत्र कौन सा है? कॉफ़ी उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त है दक्षिण पठार, दक्षिणी पठार, option number B. H Y V, H Y V कार्यक्रम को भारत में डैश भी कहा जाता है। एच वाई वी कार्यक्रम को भारत में और किस नाम से जानते हैं? तो नव कृषि क्रांति या नव कृषि नीति। इसमें क्या होता है, दो प्रकार के सीड को मिला के एक उच्च क्वालिटी का सीड बनाया जाता है, उसे हम कहते हैं नव कृषि नीति। वर्गीज कुरियन किससे संबंधित है? तो श्वेत क्रांति से। श्वेत क्रांति का जनक इन्हें ही कहा जाता है, वर्गीज कुरियन को। Doctor Norman E Borlaug, sorry doctor Norman E Borlaug जो हरित क्रांति, विश्व के हरित क्रांति का जनक माना जाता है, वो कौन से देश के थे? तो वो थे अमेरिका के, America, option number C. Monsoon के प्रारंभ में बोई जाने वाली फसल को क्या कहा जाता है? मानसून के प्रारंभ में होता है खरीफ फसल बोया जाता है, खरीफ फसल, ऑप्शन नंबर सी। भारत में सीमांत जोत का आकार कितना है? सीमांत जोत का आकार भारत में है एक हेक्टेयर से कम, मतलब एवरेज किसानों के पास कितना जमीन है तो वह एक हेक्टेयर से कम। कहीं पे लिखा था जीरो पॉइंट सिक्स फोर के आसपास था, ठीक ना, तो एक हेक्टेयर से कम। भारत में कृषि फसल वर्ष की अवधि होती है, फसल वर्ष की अवधि कब से कब तक होती है? एक जुलाई से तीस जून तक, एक जुलाई से तीस जून तक, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? प्राथमिक क्षेत्र में कौन सा इसमें शामिल है? तो कृषि, कृषि। उद्योग हो जाता है आपका सेकेंडरी क्षेत्र, कृषि क्या होगा? प्राइमरी।
ये सब हम पढ़े हैं पिछले वाले एक्सरसाइज में। द्वितीय हरित क्रांति का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस कृषि उत्पादन की वृद्धि से संबंधित है? द्वितीय हरित क्रांति, तो अभी पढ़े थे कि जो हाइब्रिड सीड बनेगा उसके रिगार्डिंग ये क्या करेगा, हेल्प करेगा। यह अंतर्वृष्टि वृद्धि, अंतर्वृष्टि वृद्धि, या नहीं तो फिर वो जो खाद हम लोग यूज करते हैं यूरिया पोटास, इसका यूज करके नहीं, हम लोग जैविक खाद यूज करेंगे जिसमें कि गाय का गोबर होगा, ढेंचा होगा, ये सब जैविक खाद होता है उसका यूज करेंगे, वही अंतर्वृष्टि वृद्धि। भारत में कृषि जोतों के उपविभाजन एवं अपखंडन निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो संयुक्त परिवार प्रथा का ह्रास, उत्तराधिकार का कानून और जनसंख्या में वृद्धि, ये सब कारण है जिसके कारण क्या हो रहा है, जमीन का विभाजन हो रहा है और खेती कम हो रहा है। तो आंसर यहाँ पे आपका डी बनेगा, उपरोक्त सभी सही है। तो टोटल इस एक्सरसाइज में 230 प्रश्न थे, तीन वीडियो के माध्यम से आपका कवर हुआ, पूरा देख लीजिएगा तो कृषि से संबंधित सारे प्रश्न आपके एग्जाम में बन जाएंगे। सेशन अगर अच्छा लगा हो, कुछ सीखने का मौका मिला हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।